Hello everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Solution of Exercise 8.4 के बारे में। Dear student, Solution of Exercise 8.4 के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको दो वीडियो प्रोवाइड करा दिया है, जिसमें हम लोगों ने 1 टू 4 और फिफ्थ के फिफ्थ पार्ट तक आप लोगों को सॉल्व करा दिया है। आज के इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 8.4 के फिफ्थ के बाकी सारे पार्ट्स को सॉल्व करेंगे, मीन 6, 7, 8 और 9 और टेंथ पार्ट के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए स्टूडेंट देखते हैं हम लोग कि कौन सा क्वेश्चन है हमारा फिफ्थ का सिक्स्थ पार्ट। करें स्टूडेंट्स, प्रूफ करना हमें root over one plus sine A upon one minus sine A equal to sec A plus tan A. ठीक है, देखिए इसको सॉल्व करने के लिए आप इसका एल एच एस लीजिए, लेफ्ट हैंड साइड। तो क्या है स्टूडेंट्स हमारे पास वन प्लस में साइन ए, ठीक है, अपान में वन माइनस साइन ए, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है, ये हमने ले लिया। अब देखो हमारी एक बात याद रखिएगा, जब कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आपको रूट वाला मिलेगा और रूट नहीं वाला प्रूफ करना होगा तो हमेशा हमेशा आप डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट से वहां मल्टीप्लाई करेंगे और क्वेश्चन बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए करते हैं स्टूडेंट्स, यहां पर क्या हो जाएगा, one plus sine A conjugate क्या होगा इसका, वन प्लस साइन ए ही कॉन्जुगेट होगा क्योंकि नीचे माइनस है। अपान स्टूडेंट्स कितना होगा, one minus sine A into में आप मल्टीप्लाई करोगे किससे, वन प्लस साइन ए से। देखते हैं क्या मिल रहा है स्टूडेंट्स हमको। ऊपर जब आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो one plus sine A into one plus sine A हो जाएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर। ठीक है, बातें समझ में आ रही हैं। यहाँ ए माइनस बी, यहाँ ए और A plus B, means A square minus B square, means यहाँ हो जाएगा one minus sine square A. बातें समझ में आ रही हैं स्टूडेंट्स। अब देखिए ध्यान से आप लोग, इसको आप लिखोगे root over one plus sine A का होल स्क्वायर। ठीक है, अब देखो one minus sine square A cos square A आपको पता है होता है। अब देखो सबके ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है तो ये रूट के बाहर आ जाएगा। रूट के बाहर आएगा स्टूडेंट्स हमें मिलेगा कितना, वन प्लस साइन ए अपान में कितना स्टूडेंट्स कॉस ए। ठीक है, क्योंकि स्क्वायर रूट के बाहर आएगा तो स्क्वायर खत्म हो जाएगा। अब इसको अलग अलग कर लीजिए, इसको लिखिए क्या, one upon cos A plus students क्या लिखोगे आप, साइन ए अपान में कितना कॉस ए। ठीक है, अब आपको सिखाया गया वन अपान कॉस ए क्या होता है, सेक ए, तो यहाँ पर सिंपली हो जाएगा सेक ए, और साइन अपान कॉस क्या होता है स्टूडेंट्स, साइन होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन ए, जो कि इक्वल है राइट हैंड साइड के। और यही आप लोगों को प्रूफ करना था। आप लोगों ने देखा होगा कितना सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए ठीक है, इसको आप लोग नोट करिएगा। हम देखते हैं सेवंथ पार्ट, इसमें भी मैं यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड ले लेता हूँ। लेफ्ट हैंड साइड स्टूडेंट्स हमारे पास कितना देखिएगा, sine theta minus two sine cube theta, ठीक है, अपान टू कॉस क्यूब थीटा और माइनस का कॉस थीटा। अब देखो टेन थीटा हमें लाना है, तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे कि ऊपर साइन थीटा आप कॉमन ले सकते हैं, तो ले सकते हैं तो ले लीजिए स्टूडेंट। देखिए क्या मिलेगा आपको, ऊपर अगर आप साइन थीटा कॉमन लेते हैं तो यहाँ बचेगा one minus two sine square का थीटा, ठीक है। यहाँ पर अगर आप कॉस थीटा कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ बचेगा two cos square theta minus का वन। अब देखो स्टूडेंट्स हमें लाना है टेन थीटा ना, तो देखो यहाँ बचा कितना है sine theta upon cos theta, sine upon cos ही टेन होता है, तो ऑलरेडी हमारा रिजल्ट आ चुका है, लेकिन ये दोनों कैंसिल होने चाहिए। ये कैंसिल क्यों नहीं हो रहे हैं, क्योंकि ऊपर साइन है नीचे कॉस, या तो आप इस कॉस को साइन में कन्वर्ट कर लो या तो इस साइन को कॉस में, तो किसी को भी कन्वर्ट कर लो, अपने आप ये कैंसिल हो जाएगा। देखो कैसे, इसको स्टूडेंट्स हम लिखेंगे कितना, साइन थीटा अपान में कॉस थीटा, यहाँ रहने दीजिए, यहाँ कैपिटल ब्रैकेट का यूज करके यहाँ वन माइनस टू और इसको चेंज कर देते हैं वन माइनस कितना कॉस स्क्वायर थीटा में, ठीक है, क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा को one minus cos square theta लिख सकते हैं। और नीचे क्या बचेगा students, two cos square theta और माइनस का वन, ठीक है। सिंप्लीफाई करते चलिए आराम से। स्टूडेंट्स आपके पास बचेगा यहाँ पर साइन थीटा इंटू में, देखो ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई करिएगा, वन माइनस ये अंदर जाएगा माइनस टू और plus two cos square theta आपको यहाँ से मिल जाएगा। पूरे का अपन स्टूडेंट्स क्या होगा, देखो यहाँ पर कॉस थीटा इंटू में हो जाएगा two cos square theta minus का वन, ठीक है। बातें समझ में आ रही हैं, सॉल्व करते चलिएगा। यहाँ पे मिलेगा स्टूडेंट्स कितना, साइन थीटा अपान में कॉस थीटा, इसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब देखो टू कॉस स्क्वायर थीटा पहले लिख लो, ठीक है, और माइनस टू प्लस वन कितना हो गया, माइनस वन, और नीचे कितना बचा students, two cos square theta minus का वन। ये दोनों आपस में क्या हो गए, कैंसिल हो गए स्टूडेंट्स। और सिंपली आपको मिला कितना यहाँ पर, आपको मिला sine theta upon cos theta, जो कि इक्वल हो जाएगा स्टूडेंट्स कितने, टेन थीटा के, जो कि इक्वल है हमारा आर एच एस के। यही आपको क्या करना था, प्रूफ करना था, ठीक है स्टूडेंट्स। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन थे फिफ्थ का, सिक्स्थ और सेवन्थ पार्ट। तो अभी वीडियो को पास करें और इन क्वेश्चन को नोट करें, देन हम लोग करते हैं नेक्स्ट पार्ट। अब देखते हैं स्टूडेंट्स इसका हम लोग एट्थ पार्ट। देखिए क्या है स्टूडेंट्स, यहाँ पर बोल रहा है कि प्रूफ करना है sine A plus cosec A का whole square plus cos A plus sec A का whole square equal to seven plus tan square A plus cot square A. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। लेफ्ट हैंड साइड लेकर के इसको एक्सपेंड करके सिंप्लीफाई करेंगे, आराम से रिजल्ट आप लोगों को मिल जाएगा स्टूडेंट्स। तो देखो कैसे, एल एच एस आप ले लीजिए, आप क्या लिखेंगे यहाँ पर साइन ए, ठीक है, और प्लस स्टूडेंट्स क्या होगा यहाँ पर कॉसेक ए का होल स्क्वायर, ठीक है ना, और प्लस स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या लिखेंगे आप cos A plus sec A का होल स्क्वायर। यहाँ पर आप ए प्लस बी के होल स्क्वायर से इसको एक्सपेंड करिए और देखिए क्या मिलेगा students, A square means sine square A plus B square means cosec square A, ठीक है, cosec square A plus two sine A students into में कितना हो जाएगा कॉसेक ए हो जाएगा, ठीक है। बात समझते चलिएगा, इसका स्क्वायर करो स्टूडेंट, देखो क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा कॉस स्क्वायर ए प्लस कितना सेक स्क्वायर ए और plus two cos A into में स्टूडेंट्स कितना सेक ए, ठीक है, यही तो मिलेगा आपको।
अब देखिए सिंप्लीफाई करते चलिए, इस sine square A plus cos square A को हम एक साथ लिखेंगे। ध्यान समझते चलिए कैसे कैसे हम इसको सेट कर रहे हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पर आपको मिलेगा sine square A plus students आपको मिलेगा कॉस स्क्वायर। इतनी बातें समझ में आई। अब सुनो, जो रिजल्ट आपका आ रहा है वो टेन और कॉट में आ रहा है, ठीक है, इसलिए हम क्या करेंगे, इस कॉसेक को कॉट में चेंज करेंगे। कैसे देखो, कॉसेक स्क्वायर ए को one plus cot square A लिखा जा सकता है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज के हेल्प से, ठीक है। अब इसको देखो स्टूडेंट्स क्या करेंगे, यहाँ पर लिखो टू साइन ए और इस कॉसेक को वन अपान साइन ए लिखा जा सकता है, ठीक है, प्लस ये तो हो ही गया है। अब इस सेक स्क्वायर ए को आप लिख दीजिए कितना students, one plus tan square A plus यहाँ पर होगा two cos A into sec A को हम वन अपान कॉस ए लिख सकते हैं। अब देखो ये कैंसिल हो गया, यहाँ पर, यहाँ पे साइन कैंसिल हो गया। अब देखो student sine square A plus cos square A कितना हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा, ठीक है, प्लस एक वन ये होगा, ठीक है स्टूडेंट्स, प्लस में आपके पास कितना बचेगा कॉट स्क्वायर ए, ये कैंसिल हो गया, यहाँ कितना बचा टू प्लस कितना बचा स्टूडेंट्स वन, ठीक है, प्लस क्या बचा टेन स्क्वायर ए और प्लस यहाँ भी कितना बचा स्टूडेंट्स टू बचा। सारे नंबर्स को ऐड करो, ठीक है, two one three three two five six और सेवन, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ कितना लिखोगे सेवन और प्लस कॉट स्क्वायर ए और टेन स्क्वायर ए बचा है, तो सेवन प्लस लिख दो tan square A plus students कितना लिख दो cot square A which is equals to R H S. और यही आपको प्रूफ करना था, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आप लोगों ने देखा इसको, ठीक है स्टूडेंट्स। तो सिंपल क्वेश्चन था, इसको आप लोग नोट करेंगे। अब हम देखते हैं नाइन्थ पार्ट, जो कि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का दो मेथड मैं आपको सिखाऊंगा। देखो स्टूडेंट्स, इसमें है क्या कि अगर आप केवल लेफ्ट हैंड साइड लेकर के राइट हैंड साइड लाना चाहेंगे थोड़ा सा ज़्यादा आपको वहाँ पर मेहनत करनी पड़ेगी, ज़्यादा माइंड का यूज़ करना पड़ेगा। और राइट हैंड साइड लेकर के लेफ्ट हैंड साइड लाने का प्रयास करोगे तब भी प्रॉब्लम होगा। सबसे इजी मेथड इसको सॉल्व करने का है कि इसका लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों आप इसका सॉल्व कर दीजिए, तो ये आसान हो जाता है क्वेश्चन। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड लेकर के हम राइट हैंड साइड ला करके दिखाएंगे, तो मैं वो भी आपको यहाँ पर करके दिखाऊंगा, दोनों मेथड से सिखाऊंगा। सबसे पहले हम इसका लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों सॉल्व करके आपको दिखाएंगे, जिसकी हेल्प से इसका आंसर आसानी से आएगा, ठीक है। देखिए समझिए स्टूडेंट्स कैसे करेंगे हम लोग। सबसे पहले आप इसका एल एच एस ले लीजिएगा। एल एच एस स्टूडेंट्स कितना होगा देखो, कॉसेक ए माइनस में कितना है साइन ए इंटू स्टूडेंट्स आपके पास है कितना सेक ए और माइनस में स्टूडेंट्स आपके पास कॉस ए, ठीक है ना। अब क्या करिए, इसको साइन कॉस में चेंज करिए। इस कॉसेक को आप लिख दीजिए वन अपान साइन ए, ठीक है, माइनस का कितना साइन ए इंटू में स्टूडेंट्स कितना लिखोगे one upon cos A minus में कितना हो जाएगा कॉस ए, ठीक है। सिंप्लीफाई करेंगे एलसीएम लेकर के, एलसीएम लीजिए स्टूडेंट्स कितना आएगा, देखोगे one minus sine square A upon में कितना स्टूडेंट्स साइन ए हो जाएगा, इंटू में होगा one minus cos square A upon में स्टूडेंट्स कितना कॉस ए, ठीक है। सिंप्लीफाई करते चलेंगे, यहाँ बचेगा one minus sine square A, तो one minus sine square A क्या होता है स्टूडेंट्स, कॉस स्क्वायर यहाँ होगा कॉस स्क्वायर ए अपान में आप लिख दोगे sine A into one minus cos square students क्या होगा साइन स्क्वायर ए अपान में कितना बचेगा कॉस। अब ये देखो इससे इससे कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया, तो ऊपर केवल और केवल आपके पास कितना बचा साइन ए इंटू में स्टूडेंट्स कितना कॉस ए। बातें समझ में आ गई आप लोगों को, ये आपको यहाँ से मिल गया है, ठीक है। अब यहीं पर आप रुक जाइए और राइट हैंड साइड लेकर के सॉल्व कर लीजिए, तो बहुत ही आसानी से ये हो जाएगा। तो आर एच एस ले लेते हैं स्टूडेंट्स, देखो कितना है वन अपान में कितना टेन ए प्लस में स्टूडेंट्स आपके पास कॉट ए। बस इसको साइन कॉस में चेंज करिएगा, लिखेंगे वन अपान जहां टेन स्टूडेंट्स वहां आप लिख सकते हो कितना साइन ए अपान का कॉस ए, जहां पे कॉट ए है, ये कॉट ए है स्टूडेंट्स, यहाँ पर जहाँ पे कॉट ए है इसको आप लिख सकते हो कितना कॉस ए अपान में कितना स्टूडेंट्स साइन ए, ठीक है। एलसीएम लेकर के सॉल्व करिएगा, जब एलसीएम लोगे तो मिलेगा कितना वन अपान इधर जाएगा ये तो हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर ए प्लस में स्टूडेंट्स कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। अपान में यहाँ पर आएगा स्टूडेंट्स कितना साइन ए इंटू में कितना कॉस ए, ठीक है। Sine A into cos A ऊपर भेज दीजिएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा यहाँ पर स्टूडेंट्स आपके पास बचेगा साइन ए इंटू में कॉस ए अपान स्टूडेंट्स देखिए आपके पास यहाँ सिंपली बच जाएगा sine square A plus cos square A, जिसकी वैल्यू कितनी होती है वन होती है। तो फाइनली आप लोगों को मिल गया sine A into cos A, क्योंकि इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हैं ये किसकी वैल्यू थी, एल एच एस की वैल्यू इतनी आई है और आर एच एस की वैल्यू भी इतनी ही आई है। तो इससे ये प्रूफ हो गया कि हमारा लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में इक्वल हैं और हमारा रिजल्ट यहाँ पर स्टूडेंट्स क्या हो गया, प्रूफ हो गया। बातें समझ में आ गई। यहाँ लास्ट में लिख देंगे आप लोग क्या, L H S is equal to R H S, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेकेंड मेथड की। सेकेंड मेथड क्या है कि अगर हम लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के ही राइट हैंड साइड दिखाना चाहें तो कैसे हम लोग करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को सॉल्व कर दिया है। तो देखिएगा हम केवल लेफ्ट हैंड साइड से ही सॉल्व करेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड में जैसे आप सॉल्व करते आए करते करते यहाँ तक पहुंच जाएंगे। कहाँ तक पहुंचेंगे आप, आपका रिजल्ट मिला है स्टूडेंट्स कितना, देखिएगा साइन ए इंटू में कॉस ए। बात को समझते चलिएगा, क्या मिला, साइन ए इंटू में कॉस ए। बातें समझ में आ रही है। अब इसी के बाद थोड़ा सा हमें वर्क करना है और हमें ला करके दिखाना है क्या one upon tan A plus cot A. देखो स्टूडेंट्स हम ध्यान समझिएगा, क्या इसको अपान में वन लिखा जा सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इससे। अब हम क्या करेंगे इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट साइन ए इंटू में कॉस ए अपान में इसको मैं लिख दूंगा स्टूडेंट देखोगे साइन स्क्वायर ए प्लस में कॉस स्क्वायर ए। बोलो समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है, क्योंकि sine square A plus cos square की वैल्यू कितनी होती है वन। अब नेक्स्ट स्टेप में देखो क्या करेंगे हम, इसको लिखेंगे वन का अपान sine square A plus cos square A अपान में स्टूडेंट्स क्या होगा sine A into cos A. अब ये जो घूम के ऊपर जाएगा तो यही मिल जाएगा, ठीक है। जैसे अगर हमारे पास थ्री बाई फोर है, तो इसको one upon four by three हम लिख सकते हैं। वही काम यहाँ पर मैंने किया है। अब देखो स्टूडेंट्स, अब क्या करेंगे, वन अपान तो हम ऐसे लगाए ही रहेंगे, अब इसको अलग अलग करेंगे। देखो कैसे, साइन स्क्वायर ए अपान में हम लिख देंगे यहाँ पर कितना, देखो साइन ए इंटू में कॉस ए प्लस स्टूडेंट्स यहाँ लिखेंगे कॉस स्क्वायर ए अपान में लिख देंगे कितना, साइन ए इंटू में कितना कॉस ए। बातें समझ में आ रही है। अब देखिएगा यहाँ पर एक साइन से साइन कैंसिल हो गया, साइन अपान कॉस कितना होता है टेन ए, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टूडेंट्स वन अपान में कितना टेन ए प्लस यहाँ देखो एक कॉस से कॉस कैंसिल हो, कॉस अपान साइन बचा, तो बच जाएगा यहाँ पर आपका कॉट ए जो कि इक्वल हो जाएगा आर एच एस के। तो जो मेथड आपको अच्छा लगा हो उस मेथड का आप यूज़ कर सकते हैं। केवल यहाँ पर जहाँ पर आप पहुँचे थे इसके बाद ये वाला स्टेप आपका स्टार्ट हो जाएगा, देखिएगा ध्यान से। तो अगर आप चाहें तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट साइड दोनों सॉल्व कर सकते हैं, या लेफ्ट हैंड साइड लेकर के ही राइट हैंड साइड दिखा देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। बातें समझ में आ गई होंगी। क्वेश्चन दोनों के दोनों आसान थे, तो वीडियो को स्टूडेंट्स अभी आप लोग पास करें, देन हम लोग करते हैं फिफ्थ का लास्ट पार्ट जो हमारा पार्ट टेन होगा। अब देखते हैं स्टूडेंट्स एक्सरसाइज का लास्ट पार्ट जो कि हमारा फिफ्थ का टेंथ पार्ट है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए स्टूडेंट्स अभी तक जो भी क्वेश्चन आप लोगों ने देखा उसमें लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड था, लेकिन इस क्वेश्चन में आपको थ्री टर्म्स दिख रहे होंगे, तीनों को आपस में इक्वल दिखाना है। तो इस तरह का क्वेश्चन अगर आपको मिलेगा तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि एक्सरसाइज में तो एक ही क्वेश्चन इस तरीके का आपको मिल रहा है, लेकिन इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन वहां पर बन सकते हैं। और हाँ, हम आपको बता दें एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा जिसमें मैंने ट्रिग्नोमेट्री की फिफ्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर किए हैं प्रीवियस ईयर में और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं। तो अभी तक आप लोगों ने अगर ट्रिग्नोमेट्री के सारे कॉन्सेप्ट को सीख लिया है तो डिस्क्रिप्शन में जाकर के उस प्लेलिस्ट को ओपन करके आप 50 पॉइंट को वहां पर मिलेंगे, उसको कंप्लीट करके आप किसी नोट्स में जरूर जरूर नोट कर लीजिएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, बात करते हैं अब हम इस क्वेश्चन की। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसका हम पहले फर्स्ट टर्म लेंगे और इस थर्ड के इक्वल दिखाएंगे, फिर सेकंड टर्म लेंगे, थर्ड के इक्वल दिखाएंगे, तो इससे प्रूफ हो जाएगा कि थ्री के थ्री टर्म्स जो आपको यहाँ पर गिवन है वो क्या है, इक्वल है। तो चलिए हम यहाँ पे लेते हैं स्टूडेंट्स फर्स्ट टर्म। ठीक है, फर्स्ट टर्म की हम बात करते हैं और इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो क्या है हमारे पास स्टूडेंट्स, यहाँ पर one plus tan square A है, ठीक है, अपान में वन प्लस कॉट स्क्वायर है। अब आपको पता है स्टूडेंट्स कि one plus tan square A क्या होता है, सेक स्क्वायर ए, तो यहाँ पर सेक स्क्वायर ए हो जाएगा। अब one plus cot square students क्या हो जाएगा आपके पास, कॉसेक स्क्वायर ए हो जाएगा। ठीक है, तो ये सेक को क्या आप one upon cos square A लिख सकते हैं, बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं, और कॉसेक को क्या लिख सकते हो, वन अपान साइन स्क्वायर। अब साइन ऊपर चला जाएगा, कॉस नीचे। ठीक है, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, इसको आप लिखेंगे तो आपको मिलेगा साइन स्क्वायर ए अपान में कितना, कॉस स्क्वायर ए। तो साइन अपान कॉस क्या होता है, टेन होता है, तो आपको यहाँ से मिल जाएगा स्टूडेंट्स कितना, टेन स्क्वायर ए। ठीक है, जो कि हमारा इक्वल किसके हो जाएगा स्टूडेंट, थर्ड टर्म के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट टर्म के आप लोगों ने सॉल्व किया और फर्स्ट टर्म को ले जाकर के आपने थर्ड टर्म के इक्वल दिखा दिया। अब वही आपको काम करना है सेकेंड टर्म के लिए। ठीक है, आइए सेकेंड टर्म को ले लीजिए। यहाँ पर क्या स्टूडेंट्स हमारे पास वन माइनस का टेन ए अपान स्टूडेंट्स क्या है, वन माइनस का कॉट ए का होल स्क्वायर, ठीक है। आप इसको साइन कॉस में चेंज करो, वन माइनस स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या लिखोगे, साइन ए अपान में कितना लिखना पड़ेगा आपको, कॉस ए अपान यहाँ लिखोगे students one minus cos A upon में कितना स्टूडेंट साइन ए, ठीक है, का होल स्क्वायर। समझते चलना आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप एलसीएम लीजिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको मिलेगा cos A minus sine A, ठीक है, अपान में कॉस ए का होल स्क्वायर ऊपर बचेगा, और नीचे स्टूडेंट्स जब इसको एलसीएम लोगे तो आपको मिलेगा साइन ए और माइनस का कॉस ए अपान स्टूडेंट्स कितना साइन ए और पूरे का आपको मिल गया यहाँ पर होल स्क्वायर। समझते चलेगा आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। स्टूडेंट्स यहाँ पर आप लिखिएगा कितना, cos A minus sine A का होल स्क्वायर और पूरे का अपान यहाँ पर स्टूडेंट्स यहाँ पर होल स्क्वायर होगा, पूरे का आपको मिल जाएगा कॉस स्क्वायर ए, ठीक है, अलग अलग स्क्वायर हमने लगा दिया। ऐसे नीचे भी कर लीजिए स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पे कितना मिलेगा sine A minus cos A का होल स्क्वायर अपान में आपके पास बचेगा स्टूडेंट्स कितना यहाँ पर साइन स्क्वायर ए, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई। अब सुनो, ये दोनों आपस में कैंसिल होंगे, लेकिन मैं आपको थोड़ा सिंप्लीफाई करके दिखाता हूँ स्टूडेंट्स। यहाँ लिखोगे cos A minus sine A का होल स्क्वायर, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अपान में कॉस स्क्वायर ए ऐसे ही रहने दीजिए। अब ये जब उल्टेगा तो साइन स्क्वायर ए ऊपर जाएगा इस तरीके से, ठीक है, साइन स्क्वायर ए अपान में ये स्टूडेंट्स आपके पास जो था साइन ए माइनस कितना कॉस ए का होल स्क्वायर, ये आपका नीचे रहेगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। अब आप कहोगे सर ये बताइए, यहाँ cos A minus sine A है, यहाँ sine A minus cos A cancel हो गया कैसे? डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है और यहाँ आप माइनस कॉमन अगर लेते हो तो cos A minus sine A ही हो जाता है, लेकिन वो माइनस हमेशा प्लस हो जाएगा क्योंकि ऊपर क्या लगा है स्क्वायर, इसलिए दोनों टर्म्स आपस में आराम से कैंसिल हो सकते हैं। अगर यहाँ स्क्वायर ना लगा होता तो cos A minus sine A और sine A minus cos A कभी कैंसिल ना होता, लेकिन स्क्वायर लगा था इसलिए कैंसिल हो गया, ठीक है। तभी बच्चा कितना स्टूडेंट्स आप लोगों के पास, आपके पास यहाँ बचा है स्टूडेंट सिंपली कितना साइन स्क्वायर ए अपान में कितना बचा कॉस स्क्वायर ए, तो आपका बचेगा sine square upon cos square A is equal to किसका टेन स्क्वायर ए, जो कि इक्वल होगा स्टूडेंट्स आपका राइट हैंड साइड नहीं, किसके इक्वल होगा थर्ड टर्म के इक्वल होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आप लोगों ने वहां पर फर्स्ट टर्म लिया था, यहां पर हम लोगों ने सेकेंड टर्म लिया, तो हमने क्या देखा कि फर्स्ट टर्म इक्वल है थर्ड टर्म के और सेकेंड टर्म भी इक्वल है किसके थर्ड टर्म के। तो यहाँ पे आप बोल सकते हैं हेंस हेंस फर्स्ट टर्म, ध्यान देना first term is equal to किसके student, second term is equal to किसके थर्ड टर्म के इक्वल हो गया, इसलिए हमारा रिजल्ट यहाँ पर प्रूफ हो गया है। तो इस तरीके से इस थर्ड टर्म वाले क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो इस साइज के क्वेश्चन सब के सब बहुत ही इजी थे। तो डियर स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो के साथ हम लोगों ने एनसीईआरटी मैथमेटिक्स में जो हमारा चैप्टर एट गिवन है इंट्रोडक्शन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, उसको कंप्लीटली कवर कर लिया है और मैंने एक एक टॉपिक को काफ़ी डिटेल में पढ़ाया है।
और मैंने वीडियो को बहुत ज़्यादा लॉन्ग नहीं रखा है। अगर मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, अगर आप प्लेलिस्ट में जा करके एक ही बार में सारे वीडियोस को खूब अच्छे से वॉच कर लेते हैं, खूब ध्यान समझ लेते हैं, तो ट्रिग्नोमेट्री के एक एक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि मैंने एक छोटे से छोटे कॉन्सेप्ट को कवर किया है और लगभग लगभग सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कराया है और कहीं कहीं तो हमने टास्क के रूप में आपका एडिशनल क्वेश्चन भी प्रोवाइड कराया है। तो डियर स्टूडेंट्स, आशा करते हैं कि अब आप लोगों को इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप लोग अगर वीडियोज़ को नहीं देखें तो उसको कंप्लीटली देख करके खूब अच्छे से तैयार कर लीजिए। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैंने आपको प्लेलिस्ट देने के लिए कहा है उसको आप लोग जरूर से जरूर देखें और ट्रिग्नोमेट्री को अच्छे से आप प्रिपेयर कर लें। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। शानदार रहिए, मस्त रहिए।